एक एक करके बाराती भागने लगी और उसके बाद दूल्हा भी रफू चक्कर हो गया। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. शादियों का सीजन शुरू हो गया है और शादी के सीजन शुरू होने के साथ ही आपको आए दिन शादी से जुड़े मामले सामने आते रहते होंगे। कभी लड़की भाग जाती है तो कभी लड़का भाग जाता है, कभी लड़के के भेष में लड़की रहती है तो कभी लड़की के भेष में लड़का आके बैठ जाता है। ऐसा ही कुछ मामला एक और सामने आया है जहां पर बारात एक एक करके भाग जाती है और उसके बाद देखते ही देखते दूल्हा भी रफू चक्कर हो जाता है। कहाँ का है ये मामला और क्यों दूल्हा अपनी शादी को ही छोड़कर भाग गया, हम आपको बता। फिरोजाबाद के शिकोहाबाद में एक शादी समारोह के दौरान जो कुछ हुआ जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। धूमधाम से बारात पहुंची, बारातियों ने दावत खाई और फिर जयमाल भी हो गया। इसके बाद इंतजार था 7 फेरों का, लेकिन तभी बारातियों की संख्या अचानक से कम होने लगी। एक एक कर कर बाराती वहां से भागे तो दूल्हा और उसके परिवार के लोग भी चुपके से भाग निकले। मामला किसी को समझ नहीं आ रहा था। फिर पता चला कि दूल्हा पक्ष में शादी में स्कॉर्पियो कार नहीं मिलने से नाखुश थे, इसी वजह से शादी तोड़ दी। शिकोहाबाद थाना क्षेत्र के स्टेशन रोड स्थित आराध्या गेस्ट हाउस में बीती रात फर्रुखाबाद से बारात आई थी। दूल्हा पक्ष के राजेंद्र सिंह यादव निवासी गलमाही थाना मखनपुर में बारात कर स्वागत और सम्मान किया। इसके बाद दावत की रस्म हुई, उसके बाद जयमाल हुई और दूल्हा दुल्हन के साथ खाना भी खाया। इसके बाद दूल्हे पक्ष के दहेज में स्कॉर्पियो की मांग की गई थी। मांग पूरे ना होने पर दूल्हे पक्ष के एक एक करके भाग गए, जिसके बाद दूल्हा भी चुपचाप से भाग खड़ा हुआ। बारात और दुल्हन को वहां न देखकर लड़की पक्ष के लोग हैरान हो गए। उन्होंने काफी ज्यादा तलाश भी की, लेकिन दूल्हे और उसके परिवार वालों का कोई पता नहीं चल पाया। इसके बाद उन्होंने फोन पर भी संपर्क किया, लेकिन किसी से कोई संपर्क नहीं हो सका। पीड़ित पिता ने थाने में दूल्हा ललित यादव और उसके पिता सुरेश यादव के खिलाफ थाना में तहरीर दी है। पीड़ित ने बताया कि सुरेश यादव उत्तर प्रदेश के परिवहन निगम में ITI के पद पर तैनात है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। वहीं दुल्हन बनी विनीता अपने हाथों में मेहंदी लगाए हुए दूल्हे का इंतजार कर रही है। जहां दुल्हन अपनी हाथों में मेहंदी लगाए दूल्हे का इंतजार करती रह गई और दूल्हा फरार हो गया। बात दरअसल ये थी कि दूल्हे की तरफ से गाड़ी की मांग थी, लेकिन वो गाड़ी नहीं मिलने पर दूल्हे के परिवार वाले ने शादी तोड़ दी। एक एक कर कर बाराती चले गए। उसके बाद दूल्हा और दूल्हे के परिवार वाले भी भाग गए। दुल्हन के बाप ने FIR दर्ज करवाई है, जिसके बाद अभी मामला क्या है ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन फिलहाल लड़की को दूल्हा अकेले छोड़कर फरार हो गया, वो भी सिर्फ एक गाड़ी नहीं देने पर। और भी न्यूज और अपडेट के लिए देखते रहें news4nation. धन्यवाद।